अगर आपका मन आपकी बात मानता, क्या आप चिंता पैदा करते? बस ये सरल साधना कीजिए, आप सभी, अगर आप कोई दूसरा योग नहीं कर सकते, तो आप इतना तो करी सकते हैं, ना? आप देखेंगे, कि आपकी आधी चिंता शान्त होनी शुरू हो जाएगे, क्योंकि वास्तव में संघर शिर्स बात का है, कि आपके भीतर दो हयाम हैं, अगर आपका मन आपकी बात मानता, क्या आप चिंता पैदा करते हैं, नहीं, इसलिए जवाबों के लिए कहीं और मत देखिए, कहीं भी दूसरी जगा, बात बस इतनी सी है, कि आपका अपना शरीर और मानसिक धाचा, आपके बात नहीं मान रहे हैं, तो आपने बहुत सी बाते कहीं, मैंने कोशिश की और ये पूरी कैलिफोरिया में जो बड़े-बड़े शब्द घूम रहे हैं, खास्तोर पर उसे सरेंडर करने के बारे में, इसे जाने देने के बारे में, ऐसी किसी चीज ने एक भी विक्ति के लिए काम नहीं किया है, कभ अना, साधरान सी सर्दी भी नहीं जाती, आप कहते हैं, जाओ क्या ये चली जाती है, इसलिए हमें समरपन के इन सजावटी चक्रों में नहीं पढ़ना चीए, ये सब इधर-उदर की बात हैं, कोई नहीं जानता कि समरपन क्या है, क्योंकि जब ऐसा होगा तो आपको पता ह इसके नहीं चलेगा क्या असा होगा है, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, मैंने समरपन कर दिया, ये कैसे समरपन करें, तो उन चीज़ों को छोड़कर, खासतोर पर, जैसे मैंने कहा है, आपने यूजर मैनुईल को नहीं पढ़ा है, कि ये कैसे काम करता है, हमें इस पर ध्यान यह सिस्टम इस तरह से बना है कि अगर आप अपना हाथ ऐसे रखें तो यह एक तरीके से काम करेगा, अगर आप ऐसे करें तो यह दूसरी तरीके से काम करेगा, यह एक अधभुत प्रक्रिया है, अगर यह कोई सरल चीज होती तो हम इसे छेनी हतोड़ी से कूट पीट कर सही प्रक्रियाकार में ले आते, ठीक है? यह बहुत साधा परिश्कृत है, यह मशीन असाधारन रूप से जटिल है, यह जिस चीज के लिए बनी है, उसे उस तरह इस्तेमाल करने के लिए व्यक्ति को एक निश्चित तरह का ध्यान देने की जरूरत है, वरना यह खुद को अस इसी भी चीज को कारण में ठहराइए, जरूरी बात बस यह है, आप अपने मन को वैसे नहीं रख पा रहे हैं जिस तरह से आप उसे चाहते हैं, आपकी बस यही समस्या है, है न? जिस पल आप कारण देते हैं कि मैं ऐसा इसलिए हूँ क्योंकि मेरे पिता ऐसे थे, मैं ऐसा इसलिए हूँ क्योंकि मेरे दादा के जेनेटिक्स ठीक नहीं थी, तो समझी आप खत्म हैं, क्योंकि आप हम उन व्यक्तियों को बदल नहीं सकते, अब आप कोई अलग पिता या दादा नहीं चुन सकते, अब वो बीच चुके हैं, पर आप इसे रूपांतरिद कर सकते हैं आपको ये समझना चाहिए, अब भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको चिंता का विकार है, फिर भी अगर आप एक गाजर का टुकड़ा भीतर डालते हैं, तो यहां एक ऐसी बुद्धिमत्ता है, जो एक गाजर को एक मनुश्यों में रूपांतरिद कर सकती है, इ अगर आप इसकी थोड़ी सी भी जिम्मेदारी ले लें, तो आप पूरी तरह से एक नई शारिरिक और मानसिक प्रक्रिया का निर्मान कर सकते हैं, हमारे साथ कुछ ऐसा हुआ, पिछले साल हम लोग तिबत में ट्रेकिंग कर रहे थे, मैं एक टेंट में था, मैं कुछ काम क काट रहा था, आपको इन दुनों मिलने वाले चीनी मिट्टी के चाकों का पता है, तो पास में दूसरी महिला उस व्यक्ति से कहती है, यह बहुत तेज चाको है, ध्यान रखना, यह मुझे थोड़ा परेशान करता है, मैं ऐसे देखता हूँ, क्यूंकि यह एक बड़ा आदमी है, और चाको को तेज धार ही होना चाहिए, अगर उसकी धार तेज ना हो, तो आप उसे चाको क्यों कहेंगे, तो मैंने उसे आन देखा किया और काम करता है, आगले दो मिनटों में वो फिर कहती है, यह बहुत तेज चाको है, ध्यान रखना, मैंने का आप बस करो, वो ekबड़ा आदमी है, उसे अकेला चोड़ दो, उसे पता है चाको को कैसे इस्तेमाल करना है, वो एक छोटा से चाको नहीं समाल सकता, यह कोई बहुत भारी मशीनरी या अंतरिक्षियान या ऐसा कुछ नहीं है, कि उसे पता नहीं कि इसे कैसे चलाना है, यह यह चाको है वो क्या थी नहीं सद्गुरु ये बहुती तेज़ चाक हुए और मैं जो कर रहा था वो करता रहा है अगले दो मिन्टों में उससे फस पसाती है बहुत ध्यान रखना ही बहुत तेज़ है और अगले दो मिन्टों में वो अपनी उंगली काट लेता है जीवन के साथ यही सब हो रहा है आपके पास एक बुद्धी है जिसके लिए आपके पास कोई परियाप्त स्थिर आधार नहीं है या दूसरे शब्दों में आपके पास एक तेज चाकू है माफ किजेगा बहुत ही तेज चाकू आपके हाथ में एक बहुत ही तेज चाकू है पर आपका हाथ स्थिर नहीं है जरा देखिए यह आपका ही मन है जो सारी पीड़ा पैदा कर रहा है हां या नहीं तो आपके पास एक बहुत तेज चाकू है ये जितना धारदार होगा उतने ही आप खुद को काट लेंगे तो हमें चाको को कुंद नहीं करना है हमारे पास बस एक स्थिरहाथ होना चाहिए है न? इसके बारे में कुछ नहीं किया गया है लोग इन तमाम शांतिकर दवाओं और बकवास के साथ जो आप लेते हैं उससे चाको को कुंद करने की कोशिश कर रहे है चाको को कुंद करना हल नहीं है क्योंकि अगर आप अपने होनी की संभावना को ही कम कर देते हैं तो सब ठीक होगा अगर हम आपका आदा दिमाग खटा दें तो आप काफी शांत रहेंगे क्योंकि चिंता पैदा करने के लिए थोड़ा दिमाग लगता है अगर हम सच मुझ में आपका आदा दिमाग खटा दें मनश्य जो खोज रहा है वो किसी तरह असीम होना है किसी तरह और अगर ऐसा होना है तो आपको एक स्थिर आधार बनाना होगा चाकू को हटाने की जरूरत नहीं है चाकू को कुंद करने की जरूरत नहीं है बस हाथ को स्थिर रखने की जरूरत है कोई प्रक्रिया नहीं करनी है इनर इंजिनिरिंग का योग का बस यही अर्थ है जब मैं योग कहता हूँ कैलिफॉर्निया में रहने की वज़े से उन सभी असंभव मुद्राओं की कल्प नामत कीज़े योग का अर्थ मुद्राएं नहीं है योग कर्द है मिलन, ठीक है? योग का शाब्दिकर्द है मिलन, ये मिलन का पहला रूप है आपका दाया और बाया, इसे योग में पिंगला और इडा कहा जाता है ये आपके भीतर पौरोश और उस्त्रेण है इन्हें बस एक साथ कर दें, आप बस ये सरल साधना कीजे अगर आप दूसरा को योग नहीं कर सकते, तो इतना तो करी सकते हैं न आप ऐसा कीजे, जो आपके जीवन से संबंदित हो ये चड़ता हुआ सूरज हो सकता है सूरज उपर आ रहा है सूरज के उपर आए बिना इस ग्रापर आपका स्तुत्व ही नहीं होता है न आपके भीतर जीवन की गर्माहाट सिर्फिस लिए है क्योंकि सूरज उपर आता है तेड का ऑक्सिजन छोड़ना और उसके लिए आप कार्बन डायोकसाइड छोड़ते हैं और ये अदला बदली हो रही है इसके बिना आप जीवित नहीं होते हैं न इसकी ओर कुछ इस तरह इसे देखिए जो भोजन आप खाते हैं, सूरज जिस धर्ती पर आप चलते हैं, जिस हवा में सांस लेते हैं जो पानी पीते हैं, जो लोग आपके आसपास रहते हैं इनमें से कुछ भी चुन लीजे बस ये कीजे, आपके दाएं और बाएं को पूरी तरह एक साथ कर दीजे इस तरह नहीं, इस तरह नहीं, बिल्कुल सीधे ठीक है? बस किसी ऐसी चीज की ओर देखे, जो आपके लिए सच में माईने रखती है शायद सूरज, शायद आकाश, शायद बादल, शायद एक पेड़ या कोई व्यक्ती, शायद एक बच्चा, एक जानवर, कोई माईने ने रखता कि क्या बस उसकी ओर देखे, लगातार 10-12 मिंटों तक दोनों हाथों को जोड़े रखे, आप देखेंगे कि आपकी आधी चिंता शान्त होनी शुरू हो जाएगी क्योंकि वास्ताव में संघर्ष ये है कि आपके भीतर दो आयाम है मैं इसके विस्तृत विवरन में नहीं जाना चाहता क्योंकि योग, शरीर विज्ञान इसके बारे में विस्तार से बताता है लेकिन सरल शब्दों में कहें तो आधुनिक चिकित साविज्ञान आपको बता रहा है कि एक दाया दिमाग है और एक बाया दिमाग है ठीक है? बस इन दोनों चीज़ों को एक साथ रख दीजे ऐसे किसी भी चीज़ की ओर परम प्रेम और प्रशंसार से देखिए जो आपके लिए माहिने रखती है वो आपके पत्नी हो सकती है, आपके पती हो सकते हैं आपकी सन्तान हो सकती है एक पेड़, एक कुट्टा, आकाश, सूरज, चांद इन में से हर चीज आपके जीवन के लिए ज़रूरी है कैसा नहीं? आप इन में से जिस भी चीज के साथ जुड़ाव महसूस करते हैं इन दोनों चीजों को एक साथ रखते हुए उनकी और परहम मंधुरता से देखिए ये पहचानते हुए कि वे आपके लिए कितने ज़रूरी है कई चीजें बदल जाएंगे ये योग का पहला रूप है अगर मैं ये करता हूँ तो ये मुश्किल हो जाता है और नमस्कार करने के कई तरीके हैं इस तरह इस तरह इस तरह ये सबसे सरल चीज है यहीं से शुरू कीजे ठीक है